हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं एकदम चटपटा सा नाश्ता जिसे हम चावल आटे से बनाएंगे और मटर से, जो खाने में टेस्टी लगता है। और यदि आप कम तेल का खाना पसंद करते हैं तो फिर ये रेसिपी आपके लिए बेस्ट है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में एक कप पानी डालेंगे और पानी को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये पानी गर्म हो गया है तो उस गर्म पानी में एक चम्मच तेल डालेंगे। साथ में इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे। धनिया पत्ती डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और एक सूखी हुई लाल मिर्च जिसको हमने बारीक काट लिया है, आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, जो है आपके पास वो डाल दें। अब इसमें डाल देना है एक कप से थोड़ा सा कम सूजी, क्योंकि सूजी से ज़्यादा पानी डालना होता है। तो बस अच्छी तरह से सूजी को गर्म पानी में मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देंगे कि सूजी अच्छी तरह से पक जाए। पकने के बाद इसका क्वांटिटी भी बढ़ जाएगा। चार से पाँच मिनट हो गया, सूजी पूरी अच्छी तरह से पक चुका है तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। दूसरी तरफ लेंगे एक कप मटर और मटर को क्या करना है, मिक्सी के जार में डाल के पीस लेना है। हल्का सा दरदरा ही पीसना है। तो देख सकते हैं हमने हल्का सा दरदरा ही पीसा है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच कच्चा जीरा पाउडर डालेंगे, यदि भुना हुआ जीरा पाउडर है वो भी डाल सकते हैं। और साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, अमचूर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, एक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। आप इस मसाला को जितना स्पाइसी और चटपटा बना सकते हैं, लेकिन ये भी मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी चटपटा बना है। तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं। सूजी को हमने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया था। निकाल के अच्छी तरह से इस तरह से मसल मसल के चिकना कर लेना है। तो ये डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब इस सूजी को हमने बेल लिया है। बेलने के बाद क्या करना है, छोटे साइज़ का कटोरी से इस तरह से कट कर लेना है। तो इस तरह से आप कट करेंगे ना तो एक साइज़ का बनेगा, इसीलिए कर रहे हैं। और जो ये एक्स्ट्रा पार्ट है, एक्स्ट्रा पार्ट को फिर से बेल लेना है। लोई बना के आसानी से ये बेला जाता है। तो अब क्या करेंगे, बेला हुआ एक पीस लेंगे इस तरह से और इसके ऊपर इस तरह से स्टफिंग डालना है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, जितना इसमें आएगा उसी हिसाब से डालेंगे। बस इस तरह से डाल के अच्छी तरह से पैक कर देना है। नॉर्मल तरीका है, एकदम इजी है और आसानी से पैक हो जाता है। सूजी है ना तो एकदम सॉफ्ट रहता है तो खुलता नहीं है। बस हल्का हल्का प्रेस कर देंगे इस तरह से। तो एक पीस बन के रेडी हो गया है। तो इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे।
तो हमने सारे पीसेस को बना के रेडी कर लिया है। तो अब इसे क्या करेंगे, स्टीम भाप में पकाएंगे। भाप में पका हुआ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। आप चाहें तो डायरेक्ट इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन आज मैं डीप फ्राई अभी नहीं करूँगी, स्टीम के बाद करूँगी। तो देखिए अब इस तरह से एक जाली वाली बर्तन लेनी है। जाली वाली बर्तन में इस तरह से सभी को डाल देना है। तो एक बार में हमने एक ही बर्तन में सभी को डाल दिया है। अब इसे भाप में पकाएंगे। तो भाप में पकाने के लिए कढ़ाई में पानी गर्म करेंगे इस तरह से और इसके ऊपर रख देंगे और इसे कवर कर देना है। कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। 10 मिनट में अच्छी तरह से पक जाएगा। 10 मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। ये पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब क्या करेंगे, ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो देखिए अब पूरी अच्छे से ठंडा हो गया। आप इसी तरह से भी खा सकते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। लेकिन आज मैं इसे डीप फ्राई करूँगी। तो क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब पूरी अच्छे से तेल गरम हो जाएगा तो एक एक पीस करके इस तरह से सभी को डाल देंगे और डाल के अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। भाप में पका हुआ रहने के कारण क्या होता है, तेल बिल्कुल भी नहीं सोखता, एकदम ड्राई बनता है। तो इसीलिए है ना हमने पहले इसे भाप में पकाया है। आप यदि डायरेक्ट इसे फ्राई करेंगे ना तो थोड़ा सा तेल सोखता है और ऐसे एकदम सूखा सूखा बनेगा। तो अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया है, तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो सारा सूजी और मटर का चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है, एकदम टेस्टी बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।